जय किसान दोस्तों, आपका चैनल में स्वागत है। दोस्तों, प्राकृतिक समस्याओं की वजह से हर साल किसानों को बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ता है। कहीं बाढ़ की वजह से तो कहीं सूखा पड़ने के चलते किसानों को आर्थिक रूप से नुकसान उठाना पड़ता है। कम बारिश या ज़रूरत से ज़्यादा बारिश भी किसानों की फसलों को बर्बाद कर देती है। परिणाम स्वरूप उनकी सारी मेहनत भी बेकार हो जाती है। समस्या यह है कि ऐसी स्थिति में किसान आर्थिक तौर पर कमज़ोर हो जाता है। इसी समस्या के मद्देनज़र प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की शुरुआत की थी। ये योजना उन किसानों पर प्रीमियम का बोझ कम करने में मदद करती है। इसके साथ ही जो किसान अपनी खेती के लिए ऋण लेते हैं और ख़राब मौसम की वजह से इनकी फसल बर्बाद हो जाती है, उनकी रक्षा करती है। आइए हम इसी के बारे में जानते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों, बेल आइकन की घंटी को जरूर दबाएं और दोस्तों लाइक व शेयर भी करें। दोस्तों, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का क्या उद्देश्य है, इसको हम लोगों को जानना जरूरी है। प्राकृतिक आपदाओं, कीट और रोगों के परिणामस्वरूप अधिसूचित फसल में से किसी भी विफलता की स्थिति में किसानों को बीमा कवरेज और वित्तीय सहायता प्रदान करना है। कृषि में किसानों की सतत प्रक्रिया सुनिश्चित करने के लिए इसकी आय को स्थायित्व देना है। किसानों को कृषि में नवाचार और आधुनिक पद्धतियों को अपनाने के लिए प्रोत्साहित करना है। कृषि क्षेत्र में ऋण के प्रवाह को सुनिश्चित करना होता है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के किसानों को क्या लाभ मिल सकता है या किसानों को लाभ होता है? किसानों द्वारा सभी खरीफ फसलों के लिए दो प्रतिशत और रबी फसलों के लिए एक दशमलव पाँच प्रतिशत का एक समान प्रीमियम का भुगतान करना पड़ता है। वहीं वाणिज्यिक फसलों और बागवानी फसलों के मामले में प्रीमियम केवल पाँच प्रतिशत देना होगा। किसानों द्वारा भुगतान किए जाने वाले प्रीमियम की दरें बहुत ही कम हैं और शेष प्रीमियम का भुगतान सरकार द्वारा किया जाता है, ताकि किसी भी प्रकार की प्राकृतिक आपदाओं में फसल हानि के लिए किसानों को पूर्ण बीमित राशि प्रदान की जाए। इसमें पहले प्रीमियम दर पर कैपिंग का प्रावधान था, जिसमें किसानों को कम से कम दावे का भुगतान होता था। अब इसे हटा दिया गया है और किसानों को बिना किसी कटौती के पूरी बीमित राशि का दावा मिलता है। बीमा योजना को एकमात्र बीमा कंपनी भारतीय कृषि बीमा कंपनी द्वारा नियंत्रित किया जाता है। दोस्तों, भारत सरकार ने हाल ही में बेहतर प्रशासन और समन्वय जानकारी के समुचित प्रचार प्रसार और पारदर्शिता के लिए एक बीमा पोर्टल भी शुरू किया है। इसके लिए एक एंड्रॉयड आधारित फसल बीमा ऐप भी शुरू किया गया है, ये जो फसल बीमा कृषि सहयोग और कृषि कल्याण विभाग के वेबसाइट से डाउनलोड किया जा सकता है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का फॉर्म कहाँ से मिलता है? दोस्तों, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए आप ऑफलाइन यानी कि बैंक जाकर और दूसरा ऑनलाइन दोनों तरीके से फॉर्म लिए जा सकते हैं। फॉर्म ऑनलाइन भरने के लिए आप इस लिंक पर जा सकते हैं जो आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है और दोस्तों डिस्क्रिप्शन में भी मैंने इसमें दे दिया है, आप वहां से ले सकते हैं। दोस्तों, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में किन किन दस्तावेजों की जरूरत होती है, ये भी जानना बहुत जरूरी है।
तो सबसे पहले दोस्तों, किसान की एक फ़ोटो की ज़रूरत होती है। किसान का आईडी कार्ड यानी कि PAN card, driving licence, voter ID, passport, Aadhaar card जो भी हो उसकी ज़रूरत होती है। किसान का एड्रेस प्रूफ, एड्रेस प्रूफ के लिए आप driving licence, voter ID card, passport, Aadhaar card का प्रयोग कर सकते हैं। अगर खेत आपका अपना है तो आप अपना खसरा नंबर, खाता नंबर का पेपर साथ में रखें। खेत में फसल की बुआई हुई है, इसका सबूत पेश करना होता है। इसके सबूत के तौर पर किसान पटवारी, सरपंच, प्रधान जैसे लोगों से एक पत्र लिखवा सकते हैं। अगर खेत बटाई या किराए पर लेकर फसल की बुआई की गई है तो खेत के मालिक के साथ करार की कॉपी भी होनी चाहिए। इसमें खेत का खाता नंबर, खसरा नंबर साफ तौर पर लिखा होना चाहिए। फसल को नुकसान होने की स्थिति में पैसा सीधे बैंक के खाते में पहुंचता है। इसके लिए आपको रद्द एक चेक लगाना जरूरी है। तो दोस्तों, ये तो रही प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में किन किन दस्तावेजों की क्या ज़रूरत होती है और ये कहाँ से आप फसल बीमा योजना करा सकते हैं, ये जानकारी थी। लेकिन दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों, लाइक और शेयर भी करें। जय किसान दोस्तों।